नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी जानते हैं केले के फायदे और नुकसान के बारे में। एक सेब प्रत्येक दिन खाने से अच्छे स्वास्थ्य को बढ़ावा मिलता है, लेकिन कुछ लोगों को ही पता है कि एक केला भी प्रत्येक दिन खाने से डॉक्टर को दूर रखा जा सकता है। केले में कई विटामिन और पोषक तत्व शामिल होते हैं जो स्वास्थ्य लाभ में काम आते हैं। केले में कुछ एक पोषक तत्व और यौगिक होते हैं जैसे कि carbohydrate, vitamin A, vitamin C और बी सिक्स, लोहा, phosphorus, calcium, magnesium, zinc, sodium, potassium और प्राकृतिक शर्करा जैसे सुक्रोज, फ्रक्टोज और ग्लूकोज। यह सब केले को एक सुपर फूड बनाते हैं जो एक स्वस्थ दैनिक आहार का अभिन्न हिस्सा है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले केले के फायदों के बारे में, यानी कि लाभों के बारे में। केला आपको प्राकृतिक रूप से ऊर्जा देता है और आपके शरीर में जितनी प्राकृतिक ऊर्जा चाहिए होती है, एनर्जी चाहिए होती है, उसकी आपूर्ति करता है। केले में विटामिन, खनिज और कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो कि प्राकृतिक ऊर्जा की एक त्वरित आपूर्ति कराते हैं। इसके अलावा केला ग्लूकोज, सुक्रोज और फ्रक्टोज जैसे तीन प्राकृतिक शर्करा का एक स्वस्थ मिश्रण है जिनसे और भी ऊर्जा मिलती है। केला ऐसे फलों में से एक है जिसमें दोनों जटिल और सरल कार्बोहाइड्रेट होते हैं। जटिल कार्बोहाइड्रेट आपको सहन शक्ति वाली ऊर्जा और सरल कार्बोहाइड्रेट त्वरित ऊर्जा देते हैं। सिर्फ दो केले आपको 90 मिनट तक ऊर्जावान बनाए रख सकते हैं। केले के फायदे दिल के स्वास्थ्य के लिए। केले में पोटेशियम पाया जाता है जो एक खनिज इलेक्ट्रोलाइट में समृद्ध है और जो आपके दिल के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। पोटेशियम आपके मस्तिष्क को ऑक्सीजन देने में संचार प्रणाली की मदद करता है। यह नियमित रूप से दिल की धड़कन और शरीर में पानी का एक उचित संतुलन बनाए रखने में भी मदद करता है। जो लोग केले जैसे पोटेशियम युक्त खाद्य पदार्थों को आहार में खाते हैं उनमें काफ़ी हद तक स्ट्रोक का खतरा, रक्तचाप की समस्या और विभिन्न दिल की बीमारियों को रोका जा सकता है। केला पेट के लिए भी बेहद फायदेमंद होता है। केले दो तरीके से आपके पेट के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होते हैं। सबसे पहले केले में कई पदार्थ एक मोटी सुरक्षात्मक श्लेम परत के उत्पादन में मदद करते हैं जो कि पेट में एसिड के लिए एक बाधा के रूप में कार्य करती है। केले अम्लता को बेअसर करने में भी मदद करते हैं जो अल्सर के गठन में योगदान कर सकती है।
दूसरे, केले में प्रोटीज अवरोधक होते हैं जो कि पेट में बैक्टीरिया को ख़त्म करने में मदद करते हैं, जो पेट के अल्सर के मुख्य कारणों में से एक है। वजन कम करने में है केले का लाभ। जी हाँ, केला वजन कम करने के लिए भी सही विकल्प है। वे वसा में कम जबकि फाइबर और विटामिन में उच्च होता है। केले में डाइटरी फाइबर पानी को अवशोषित कर लेता है, जो आपके पेट में काफ़ी जगह ले लेता है, जिससे आप लंबे समय के लिए भरा हुआ महसूस करते हैं। इसके अलावा ये चयापचय को बढ़ावा देता है। अनियमित मल त्याग का हल है केला। जी हाँ, अनियमित मल त्याग एक ऐसी स्वास्थ्य समस्या है जो कि आसानी से केले के नियमित सेवन के साथ हल की जा सकती है। केले में अघुलनशील फाइबर अच्छी मात्रा में होते हैं जो कि पाचन तंत्र के माध्यम से आगे जाते हैं, अपशिष्ट पदार्थ की सफाई करते हैं और मल त्याग को आसान करते हैं। हालांकि केले का बहुत ज़्यादा सेवन और कम मात्रा में पानी कब्ज कर सकता है। इसके अलावा अगर पूरी तरह से पका हुआ केला नहीं खा रहे हैं तो भी यह कब्ज और गैस को जन्म दे सकता है। साथ ही केला दस्त में खास फायदेमंद होता है क्योंकि इसमें पेक्टिन तत्व होते हैं जो केले में पाए जाने वाले घुलनशील फाइबर हैं। यह आंतों में तरल पदार्थ को अवशोषित करने में मदद करता है। केला का फायदा आंखों के लिए भी बेहद ही कारगर माना जाता है। केले में विटामिन ए होता है। यह एक वसा में घुलनशील विटामिन है जो कि नेत्र स्वास्थ्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दैनिक रूप से पर्याप्त विटामिन ए का सेवन रतौंधी का खतरा भी कम करता है। नेत्र विज्ञान के अभिलेखागार में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार जो दिन में तीन या अधिक केलों का सेवन करते हैं उनका उम्र बढ़ने से संबंधित आंखों में धब्बेदार विकार का खतरा 36% तक कम हो सकता है। उन लोगों की तुलना में जो दैनिक रूप से 1.5 से कम केलों का सेवन करते हैं, आंखों में धब्बेदार विकार वयस्कों में दृष्टि हानि का प्रमुख कारण है। केला है अच्छा एनीमिया रोग में। जी हाँ, केला एनीमिया से पीड़ित लोगों के लिए लोहे का एक अच्छा स्रोत है। आयरन की कमी एनीमिया का मुख्य कारण होता है और केला इस कमी को दूर करता है। अन्य लौहयुक्त खाद्य पदार्थ के साथ केले की नियमित खपत धीरे धीरे थकान, चक्कर आना, सिरदर्द, सांस की तकलीफ और तेज दिल की धड़कन सहित एनीमिया के साथ जुड़े अन्य लक्षणों को कम कर सकती है। केले का लाभ है मॉर्निंग सिकनेस में। जी हाँ, अगर आप गर्भवती हैं और मॉर्निंग सिकनेस यानी कि गर्भावस्था के प्रारंभिक महीनों में सुबह के समय मितली आना मुकाबला करने के लिए तरीके देख रही हैं तो एक केला खाने से आपकी ये समस्या हल हो सकती है। इसके शांतिदायक गुण शरीर की पुनः पूर्ति करने के लिए रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखने में मदद करते हैं। इससे जी मिचलाना भी कम हो जाता है। गर्भवती महिलाओं को सुबह जागने और प्रत्येक भोजन के बाद एक केला खाने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा केले में कई पोषक तत्व होते हैं जो आपके मूड को ठीक करने और आपके अजन्मे बच्चे को शारीरिक विकास देने में मदद करते हैं। केला खाने से बेहतर महसूस करेंगे अवसाद से पीड़ित लोग। अवसाद से पीड़ित लोगों पर हाल के एक सर्वेक्षण के अनुसार कई प्रतिभागियों ने केला खाने के बाद बेहतर महसूस किया। यह इसलिए क्योंकि केले में ट्रिप्टोफन नामक प्रोटीन पाया जाता है, जिसे शरीर सेरोटोनिन में बदल देता है, जो कि दिमाग को शांत कर देता है। इसके अलावा जब आप अवसाद के कारण अनिद्रा से पीड़ित हैं तो आप एक केला बिस्तर पर जाने से पहले खा सकते हैं। इसके ट्रिप्टोफन प्रोटीन से आपको बेहतर नींद में मदद मिलेगी। केला है मच्छर काटने से हो रही खुजली और दर्द का सबसे अच्छा इलाज। मच्छर के काटने के कारण बहुत खुजली और कभी-कभी दर्द भी होता है। आप केले के छिलके के साथ इन लक्षणों का इलाज कर सकते हैं। पाँच से दस मिनट के लिए मच्छर के द्वारा कटी हुई जगह पर केले के छिलके का अंदर का भाग रगड़ें। यह खुजली और सूजन को कम करने में मदद करेगा। वास्तव में यह सरल उपाय अक्सर क्रीम या दवा की तुलना में बेहतर काम करता है। केले में टायरोसिन भी शामिल होता है, जो एक अमीनो एसिड है और नोरएपिनेफ्राइन और डोपामाइन के स्तर को बढ़ाता है। यह न्यूरोट्रांसमीटर्स मस्तिष्क गतिविधि, सतर्कता और एकाग्रता को प्रोत्साहित करते हैं। इनका निम्न स्तर अक्सर अवसाद के साथ जुड़ा होता है, लेकिन इसी के साथ साथ आप अगर केले का बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है। तो आइए जानते हैं केले से होने वाले नुकसानों के बारे में। एक मध्यम आकार के केले में 105 कैलोरी होती है, तो अगर आप हर कुछ घंटों में एक कम कैलोरी वाली चीज़ खाना चाह रहे हैं तो केला बिल्कुल भी अच्छा विकल्प नहीं हो सकता है। स्टार्च में उच्च होने के नाते केला गंभीर दांत क्षय का कारण हो सकता है। यदि आप उचित दंत स्वच्छता नहीं बनाए रखते हैं, स्टार्च मुंह में धीरे धीरे घुलता है जबकि शक्कर जल्दी घुलता है। इसीलिए जब आप केले जैसे खाद्य पदार्थ खाते हैं, उनके कण दांतों के बीच लगभग दो घंटे के लिए रह जाते हैं और इस प्रकार अधिक बैक्टीरिया को आकर्षित करते हैं। इसका परिणाम अधिक गुहाओं के रूप में दिखता है।
केला ट्रिप्टोफान में समृद्ध है, जो एक अमीनो एसिड है और आपके मानसिक प्रदर्शन और प्रतिक्रिया समय को कम कर सकता है, साथ ही आपको सुलाता है। केले के अंदर मैग्नीशियम मांसपेशियों को आराम देता है और इन्हीं गुणों के कारण केला रात को सोने से पहले खाना अच्छा माना जाता है। केले में अमीनो एसिड टायरोसिन है, जो शरीर टायरामिन में परिवर्तित करता है। टायरामिन कुछ लोगों में माइग्रेन का कारक हो सकता है। हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि आप केले को अपने आहार से बाहर रखें। यदि आप माइग्रेन से पीड़ित हैं, अपने चिकित्सक से पूछकर सुनिश्चित करें, क्योंकि कुछ सूत्रों का कहना है कि एक आधा केला दैनिक आप खा सकते हैं, जबकि दूसरों का कहना है कि केला एक कम टायरामिन आहार पर खा सकते हैं। वह व्यक्ति जिन्हें लेटेक्स से एलर्जी है, वे केले के लिए भी अति संवेदनशील होंगे। घबराहट, नाक का बहना, खांसी, गले में खुजली और आंखों से पानी बहना जैसे लक्षण इस एलर्जी के साथ आम होते हैं। यदि आप पर्याप्त रूप से परिपक्व केले नहीं खा रहे हैं तो आपको एक गंभीर पेट दर्द का सामना करना पड़ सकता है। आप पेट में दर्द के साथ-साथ मितली भी अनुभव कर सकते हैं। कच्चे या हरे केले प्रतिरोधी स्टार्च में समृद्ध हैं, जो कब्ज का खतरा बढ़ा सकते हैं। केले मध्यम स्तर ग्लाइसेमिक भोजन श्रेणी में आते हैं, जिसका मतलब है कि वे आपके रक्त शर्करा के स्तर को थोड़ा बढ़ा सकते हैं। एक उच्च ग्लाइसेमिक खाद्य पदार्थ का अधिक सेवन टाइप टू मधुमेह, मोटापा और हृदय रोगों का खतरा बढ़ा सकता है। इसीलिए आपको केले का सेवन विनियमित करना चाहिए। ज़्यादा पके केले के साथ यह होने की संभावना अधिक है, क्योंकि उनका उच्च ग्लाइसेमिक सूचकांक दूसरे केलों की तुलना में ज़्यादा है। यदि आपके गुर्दे ठीक से काम नहीं कर रहे हैं तो केले का सेवन न्यूनतम करें। आहार में ज़्यादा पोटेशियम आपके गुर्दे पर ज़्यादा दबाव डाल सकते हैं। अधिक खून बाहर निकलने के लिए यह बहुत ही खतरनाक हो सकता है। हालांकि हम आपको केले के नुकसान बता रहे हैं, इस बात से इनकार नहीं कर सकते हैं कि जब ठीक मात्रा में खाए जाएं तब केले आपकी सेहत के लिए बहुत लाभकारी हो सकते हैं। बस कोई स्वास्थ्य चिंता का विषय ना हो जिसका ध्यान रखते हुए आपको केला खाने की अनुमति ना हो। बस ये ध्यान रखना चाहिए कि आप उचित मात्रा में केले का सेवन करें, आपके लिए ये बेहद लाभकारी साबित होगा। और कुछ एक बीमारियां हमने जो बताई, इनमें आप केले का सेवन ना करें तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। एक नई जानकारी के साथ अगले एपिसोड में, यानी कि न्यू एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।